Hello everyone, welcome to study with Gyan Prakash. तो दोस्तों WPL 2024 यानी कि Womens Premier League का दूसरा संस्करण 2024 में खेला गया और इसका आयोजन यानी कि जो फाइनल मैच था वो दिल्ली में खेला गया है, दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में, और इसमें विजेता बनी है बेंगलुरु। तो फ्रेंड्स बात करेंगे सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की जो कि परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको बताना चाहेंगे कि WPL 2024 इसका स्पॉन्सर है टाटा। तो टीम का पूरा नाम होगा, यानी कि ये जो पूरा सीजन है इसको टाटा WPL 2024 के नाम से जाना जाएगा, टाटा WPL 2024। इसका प्रायोजक है BCCI, ध्यान दीजिएगा। और यह एक महिला फ्रेंचाइजी T20 cricket league है। इसमें कुल 5 टीमों ने पार्टिसिपेट किया है। ये मैच 23 फरवरी से स्टार्ट हुए थे और 17 मार्च 2024 को इसका फाइनल खेला गया। WPL 2024 ये दूसरा सीजन था, इसका जो पहला सीजन था ये 2023 में खेला गया था। तो टूर्नामेंट का जो उद्घाटन मैच था फ्रेंड्स ये 23 फरवरी को खेला गया था। कहाँ पर? बेंगलुरु के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में। इसमें 2023 की जो विजेता टीम थी उसने पार्टिसिपेट किया। आपको याद होगा कि 2023 में मुंबई इंडियंस विजेता बनी थी और दिल्ली कैपिटल्स, दिल्ली कैपिटल ये उपविजेता टीम बनी थी। फाइनल मैच खेला गया 17 मार्च 2024 को दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में और इसमें आरसीबी ने हराया है दिल्ली कैपिटल को। तो यहाँ पर 2023 हो या फिर 2024 हो, दोनों में ही उपविजेता बना है दिल्ली कैपिटल्स। ठीक है, तो स्पोर्ट्स 18 ये टीवी ब्रॉडकास्टर था, जबकि जियो सिनेमा 2024 सीजन के लिए डिजिटल ब्रॉडकास्टर था। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर आपको दो नाम याद रखने हैं, रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की जो कैप्टन है स्मृति मंधाना और उपविजेता टीम दिल्ली कैपिटल्स की जो कैप्टन है लेग मैनिंग। इसके अलावा गुजरात जायंट्स की जो कैप्टन है उनका नाम बेथ मुनी है, मुंबई इंडियंस की हरमनप्रीत कौर और यूपी वॉरियर्स की एलिसा हीली हैं। तो फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं, आपको बताना चाहेंगे कि विजेता टीम बनी है आरसीबी और इस, इसकी जो कैप्टन है उनका नाम स्मृति मंधाना है। उपविजेता बनी है दिल्ली कैपिटल्स, लेग मैनिंग इसकी कैप्टन है। आयोजन कहाँ पर किया गया? कोटला मैदान, जिसे अब अरुण जेटली स्टेडियम के नाम से जाना जाता है। 2023 में विजेता टीम थी मुंबई इंडियंस, उपविजेता थी दिल्ली कैपिटल्स और इस बार भी उपविजेता जो है वो दिल्ली कैपिटल्स ही बनी हुई है। तो सबसे इंपॉर्टेंट की ऑरेंज कैप जो कि दिया जाता है सर्वाधिक रन के लिए, ये दिया गया आरसीबी की एलिस पेरी को, और सर्वाधिक विकेट के लिए पर्पल कैप दिया जाता है जो कि इस बार दिया गया श्रेयंका पाटिल को। और याद रखिए कि एलिस पेरी और श्रेयंका पाटिल यानी कि ऑरेंज कैप और पर्पल कैप दोनों की विजेता जो हैं वो आरसीबी से ही हैं। स्पॉन्सर टाटा, पहला संस्करण 2023 में खेला गया। WPL 2024 prize money के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों। तो प्राइज मनी जो पिछले साल थी 2023 में वही इस साल भी है, यानी कि जो विजेता टीम है, जो चैंपियन टीम है उसको 6 करोड़ और उप विजेता टीम को 3 करोड़ रुपए दिए गए। यानी कि इस बार जो आरसीबी की टीम है, आरसीबी को मिले हैं कुल 6 करोड़ और दिल्ली कैपिटल को मिले हैं कुल 3 करोड़ रुपए। ठीक है, तो दोस्तों ये जो प्राइज मनी है यही 2023 में भी रखी गई थी। तो फ्रेंड्स बस यही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अगर कहीं पर कोई कंफ्यूजन है तो नीचे कमेंट बॉक्स ओपन है। और हाँ फ्रेंड्स, अब मैं आप लोगों से एक सवाल करूंगा जो कि इसी वीडियो से है। आप लोगों से बस एक सवाल कि WPL 2024 में पर्पल कैप की विजेता कौन बनी है, फटाफट कमेंट करिए। धन्यवाद।